वर्ल्ड ओफ कंक्रीट इंडिया के नौवे संसकरन की मुंबई में शुरुवात, एक्स्पो में कंक्रीट, चिनाई, निर्मान और संबंदित उपकरन, उत्पादों और प्रोध्योगिकियों की एक मिस्त्रित श्रिंखला पेश की गई भारत के अग्रणी प्रदर्शन आयोजक, इन्फर्मा मार्केट्स इंडिया ने आज बॉम्बे एक्सीबिशन सेंटर, मुंबई में वर्ल्ड ओफ कंक्रीट इंडिया का नौवा संसकरन लौंच किया ये तीन दिवसिय पप्रदर्शनी 20 सक्टूबर तक चलेगी, कंक्रीट, निर्मान और बुनियादी धाचाक शेत्रों के सभी हिद्धारकों के लिए नवीनतम प्रत्नीकों और रुजानों से जुनने, सीखने और खूज करने का एक नूथा मंच है एकस्पो का भाव्य उध्भातन संजय भात्या, आएस, उपलोकायुक्त, महराष्ट्रा राज्या और पूर्व अध्यक्ष मुंबल पोर्ट ट्रस्ट, पूर्व पाध्यक्ष और M.D. सित्को, S.N. र्याध्डी, अध्यक्ष, बिल्डिस असोसियेशन औफ इंडिया, योगीश मुद्रास, प्रबन्ध निदेशिक, इनफॉमा मार्केट्स इन इंडिया, और रजनीश खत्तर, वरिश्व समू निदेशिक, इनफॉमा मार्केट्स इंडिया जैसे प्रमुप कनमान्य व्यक्तियों की उपस्तिती से चिलिपतिया गया था अच्छे नंबर्स के अंदर विस्तित आये हैं और इसके साथ साथ हमारा इस साल का जो मेन फोकस है वो टेक्नोलोजी और सस्टेनेबिलिटी पे है इनफाक्ट इंडिया ऐसा कंट्री है जिसने अलरड़ी एक टेक्सोनोमी और ग्रीन स्टील शुरू कर चुकि अगर भारत क नेट जीरो पहुंचना है तो इस सेक्टर का बहुत बड़ा कॉंट्रिबूशन बहुत बड़ा योगदान होने जाए और इसे मैंने अपनी स्वीच के अंदर भी बोला है कि हम लोग बहुत इनोवेटिव कुछ ने हमने आइडिया लेके आए हैं और जैसे मैंने पहले भी हैं उनको हम लोग एक वाइट पेपर के रूप में कैप्चर करके को पेश करेंगे कि भारत के टॉप सीयोस का इस सेक्टर के बारे में यह विचार और कल हमारा सीटियों क्लेव है जिसमें टेक्नोलोजी को ऊपर रहेगा तो एक इवेंट का कॉंप्रिहेंसी वाइट पेप कल हमारा सेकिंड हाफ में वर्ल अफ कॉंप्रिय इंडिया का एवार्ट से और आज हमारे साथ जैसे बिल्डर एसोसेशन आफ इंडिया हमारे साथ जुड़े हुए हैं आज दोपहर एक वज़े से इनके अलग-लग मीटिंग्स हैं वेस्टन रीजन की मारश्या रीजन की औ इसके ओपर यह प्रेजेशन करने जा रहे हैं तो बहुत बड़ी एसोट ज्यम इंडिया की मीट होने जा रही है हमारे ही शोर के अंदर और और आज एक घुजरास्ते भी डेलीकेशन आया है हमारे पास तो एक दिखाता है कि कितना इंटरस्ट और कितना इंक्लिनेशन है इ जिसे बड़े कार्फरोड सेक्तर भी पाइस किया है तो इस तरह से गूप उदर शुप को ले रहे हैं कि इस नई टेक्नोजी को अपना रहे हैं और इस तहला आप अपने शेट वह रहा है जिए टेक्नोजी का लाप तो मेरे कहाते हम और आपको जो बाटम आप पिरमिड है इस नाम है भारत के अच्छेत्र के अंदर एकोनोमिक अच्छेत्र के अंदर कि जिस फील्ड में अगर एंटर करता है तो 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 इन मेक्स बिग और रिलाइस का भी ऐसा ही कुछ एम है कि जिस वॉल्यूम्स की वह बात कर रहे हैं जो कॉंक्रीट की अच्छी निटिट इन आटिफिसल इंटेलिजेंस है, मशीन लर्निंग्स है, डेटा इनलिटिक्स है और 3D प्रिंटिंग है जो मैंने बात की, 3D प्रिंटिंग आप देखेंगे हमारे शोर में भी है तो एक बहुत ही अदुबत जिसे बोलते हैं कि एक बहुत यूनीक किसम का एक्ष्पिरेंस है क क्या ये टेक्नोलोडी सेक्टर के लिए क्या कर सकती है और एक मैंने कॉंक्रीट स्कैनिंग की बात की है, ये सब चीजे हैं जो आपको फ्लोड पर दिखेंगी और मेरे खिया से ये बहुत बड़ा मैसेज है ये भारत के लिए और पूरे विश्व के लिए कि भारत इस तमे पर 11 देशों की कंपनीज हैं और 200 से ज्यादा प्रांट्स फ्लोर पे हैं और उसके साथ साथ हमारे जो स्पीकर साय हैं विए अगें फर्म एक्रॉस तग्लोड और हमारे पर हमारे अपनी लास वेगास टीम के जो टेक्निकल हैड हैं वो आये है क्योंकि उनको उन्होंने यह यहां पर बहुत एक कुछ ना कुछ टेकवे हैं और जैसे मैंने डिजिटल मार्किप्लेस को हमने अन्वेल किया है लॉंच किया है और मेरे खिया से फर्मी तक हमारे पोर्टल डेरी हो जाएगा और फिर तो फिजिकल कम्यूटी एंड डिजिनल कम्यूटी यह बहुत अच् अच्छा इनिशेटिब नोने लिया है और स्पेशली यह जो अच्छा आज तक अपने को तार रोड हटाना बढ़ता है अगर इसके उफर अपने को पांप्रीट रोड करना जाए और एक्जिस्टिंग तार रोड के उफर लेयर डालके यह कौंक्रीट का हो जाएगा 72 आर्स में जो टाइम और यह सारे इस तकनोल सेल्फ फिलिंग कॉंक्रीट इस सब की अवेरनेस यहां पे बहुत अच्छी आरे है तो मेरे को लगता है इसका बहुत फाइदा हो जाएगा जाएगा